तो दोस्तो आज हम देखने वाले हैं कि गाउं में जो construction होते हैं उसमें कई तरह के mistakes होते हैं minor mistakes होते हैं major mistakes होते हैं तो इस वीडियो में हम construction mistakes के बारे बात करेंगे तो इस वीडियो में आप देख सकते हैं यह एक set है इसके construction में बहुत तरह के mistakes हैं तो एक एक करके हम देखते हैं इन मिश्टेक्स को तो यह देख सकते हैं आप यह लेल्टन बीम है इसमें जो श्टीरफ प्रोवाइट किया गया था उसका स्पेसिंग लगभग 12 इंच से 15 इंच है यह काफी बड़ा मिश्टेक है जेनरली लिल्टन बीम में 6 इंच से 8 इंच का स्पेसिंग देते हैं लेकिन यहाँ पे 12 इंच से 15 इंच का स्पेसिंग दिया गया है 10 इंच से नीचे किसी में है ही ने स्पेसिंग और आप देख सकते हैं इसका जो मेन बार है जो बीच में दो बार दिया हुआ है वो कैसे प्रोवाइट किया गया है सिधा है ही नहीं जबकि बीम में जो भी बार दिया जाता है वो प्रोपर सिधा होना चाहिए एक आफ़ी बड़ा मिस्टेक है जबकि RCC के के केस में एक छोटा सा भी मिस्टेक हमें नहीं करना है यह एक major part होता है बेल्डिंग का, इसके स्लेब रेंफोर्स्मेंट में भी काफी बड़ा मिश्टेक है, मेन बार जो हम देते हैं, वो सोटर स्पेन में देते हैं, जो मेन बार बोटम में आता है, और डिस्टिब्यूशन बार जो हम देते हैं, वो लोंगर स्पेन में देते हैं, जो डिस्टिब और ये set जो है हमारा ये longer span है ये हमारा longer span है ये जो हमारा distribution बार आएगा वो ऐसे आएगा main बार जो हमारा आएगा वो इधर सीधर आएगा वो bottom में आएगा और distribution बार longer span में आएगा इधर से इधर और ये top में आएगा लेखेन यहाँ पर आप देख सकते हैं मेन बार जो दिया गिया है वो लोंगर इस्पेन में दिया गिया है और डिस्टिबियूशन बार सोटर इस्पेन में दिया गिया है यह काफी बड़ा मिश्टेक है और यह इसका तूटने का मेन रीजन यही है इसे बने हुए अभी 20 years भी नहीं हुए हैं और यह हाल है जबकि उपर से कोई load भी इस पर नहीं लग रहा है एक छोटा सा mistake लगबग 5 से 10 years age कम कर देता उस घर का तो इन बातों को बिल्कुल ध्यान रखें आप जब भी construction करवा रहे हूँ तो बिल्कुल इन बातों का ध्यान रखें लोकल मिस्तिरी जो होते हैं वो काफी mistakes करते हैं गाउं के घरों को बनाने में तो आप ये गलती ना करें और ना करने दें और भी इस टैप के वीडियोज के लिए आप चेनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं साथे बेल आगउं को प्रेस कर लें